Hey loves, welcome to my channel mysticism by Purba. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। तो आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड टॉपिक पर है, बिकॉज आज हम देखने वाले हैं कि कैसे आप बहुत ही ईजीली और पावरफुल तरीके से अपने desired job, business, profession, finances को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। देखिए, जब करियर की बात आती है तो मेहनत के बगैर कुछ भी हासिल नहीं होता है। हर एक इंसान को मेहनत करना पड़ता है, हासिल करना पड़ता है और डिटर्मिनेंट रहना पड़ता है, तब जाकर उसे सक्सेस मिलता है। लेकिन मैनिफेस्टेशन करने से, मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स को अप्लाई करने के बाद आपके लाइफ में जो डिलेज होते हैं, जो स्टेगनेंसी होती है, जो ब्लॉकेजेस होते हैं आपके पाथ में, वो हट जाते हैं या फिर जो रास्ता है, जो टाइमिंग है, वो कम होने लग जाता है और आपको जल्दी सक्सेस मिलना शुरू होता है। ठीक है, तो एक रूल को तो हमेशा समझ लीजिए कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, अगर आप कुछ बनना चाहते हैं तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, आपको सपने देखने होंगे और उस सपनों को सच करने के लिए आपको आगे बढ़ते रहना होगा। ठीक है, बैठे बिठाए कुछ भी हासिल नहीं होता है। ओके, लेकिन आ, आप अगर मेहनत करते हैं, अगर आप you know ambitious हैं, तो उसके साथ आप इस टेक्निक को अप्लाई कर सकते हैं ताकि चीज़ें आपको जल्द से जल्द मिले और जैसे आप चाहते हो वैसे ही चीज़ें आपकी हो विदाउट एनी ब्लॉकेजेस। ओके, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि मेरे इंस्टाग्राम में भी ज़रूर जुड़िए। मेरी इंस्टा आईडी है mysticism by Purba official. Insta में भी मैं डेली फ्री रीडिंग्स करती हूँ, ओके, एंड डेली guidance और भी तरह तरह के स्पिरिचुअल कंटेंट आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो ज़रूर जुड़िए इंस्टाग्राम में, FACEBOOK PAGE पे भी जुड़ सकते हैं। FACEBOOK PAGE का नेम है mysticism by Purba, ओके। और paid readings, energize stones, crystals, online tarot classes और REMEDIES वगैरह के लिए आप मुझे गिवन WhatsApp नंबर पर, इंस्टा आईडीज़ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारी डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है गाइस। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, ओके, बस आपको एक नोटबुक लेना है और आपको पेन लेना है, मार्कर लेना है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। ओके, सो मैंने यहाँ पर ले लिया है एक नोटबुक। लेकिन याद रखें कि जिस भी यू नो नोटबुक में आप करें वो नोटबुक यू नो साफ़ सुथरा हो, uh, फटा हुआ ना हो, ठीक है। न्यू नहीं होगा तो भी चलेगा, बस फटा हुआ टॉन्ड पेपर्स पर ना करें, मतलब फटा हुआ पेपर में ना करें और गंदे ख़राब पेपर्स पे ना करें, साफ़ सुथरे पेपर पे करें। ओके, तो देख लेते हैं कैसे करोगे आप। बहुत ही इजीली आप कर सकते हो। ये जो मैनिफेस्टेशन टेक्निक है ये आप कभी भी कर सकते हो। कोई यहाँ पर एक you know specific time area नहीं है जहाँ पर आपको इसी वक्त में, इसी जगह, इसी समय पे करना होगा। आप किसी भी वक्त, जिस भी वक्त आपको कन्वीनियंट लगे, आप उसी वक्त में इसे आराम से कर सकते हो। आप दिन में भी कर सकते हो, रात में भी कर सकते हो, शाम में भी कर सकते हो, सुबह को भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। और इस चीज़ को आप डेली भी कर सकते हो और आप वीकली भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना इन्वेस्ट करना चाहते हो अपनी एनर्जीज, ठीक है। तो आप डेली भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं बताना चाहूँगी कि आप ऑल्टरनेट डेज़ में करें, ना तो आप डेली करें ना आप वीकली करें। अगर आप एकदम यू नो एक प्रॉपर रिजल्ट चाहते हो, ठीक है, डेस्परेट ना होकर, तो आप ऑल्टरनेट डेज़ पे करें।
तो शुरू करते हैं। तो आपको लेना है एक नोटबुक, ठीक है, क्योंकि आप you know इस चीज़ को रिपीट करने वाले हैं, तो अगर आपके लिए आपके पास एक अलग से उसके लिए कोई भी कॉपी, कोई भी नोटबुक, कोई भी डायरी रहे तो अच्छा होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक सर्कल बनाना है, ठीक है, मीडियम साइज़ का नॉर्मल सा बना लेते हैं। परफेक्ट नहीं होगा तो भी चलेगा, किसी भी तरीके से आप बना सकते हो, कोई यहाँ पर एक क्राइटेरिया नहीं है कि कैसे बनाना है नहीं बनाना है, ठीक है। आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर मैंने एक सर्कल बना लिया है। अब इसके ऊपर और एक बड़ा सर्कल बनाना है, ठीक है, तो इससे थोड़ा सा एक बड़ा सर्कल बना लेते हैं, ओके। और आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं सर्कल को, ठीक है, कोई यहाँ पर डायरेक्शन नहीं है कि क्लॉकवाइज ही होना चाहिए, एंटी क्लॉकवाइज ही होना चाहिए, जैसे भी आपका मन करे इस तरफ से भी बना सकते हो, इस तरफ से भी बना सकते हो, ठीक है, जिसमें कंफर्टेबल हो, ओके। और यहाँ पे आप, आपको थ्री लाइंस बनाने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक लाइन बनाना है, ओके, आई होप आपको दिख रहा होगा, ठीक है। आपको एक साइड में लाइन बनाना है, ओके, और आपको इस साइड में एक लाइन बनाना है, ओके, इस तरीके से। तो यहाँ पे थ्री पार्टीशंस हो गए हैं और यहाँ पर सर्कल है, इसके अंदर में आपको लाइंस नहीं बनाने हैं, ठीक है, बस यहाँ तक ही बनाना है जिसे मैं बना रही हूँ। अब आपको अपने इंटेंशन फिक्स करने हैं इस सर्कल को कंसंट्रेट करते हुए कि आप क्या चाहते हो, ठीक है। यहाँ पर फिर से एग्जांपल लेते हैं। फॉर एन एग्जांपल, अगर आ, आप कोई एक पर्टिकुलर जॉब चाहते हो, ठीक है, मतलब आप बिजनेस में नहीं हो, आपको कोई एक नौकरी ही चाहिए, चाहे गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, आपकी मर्जी, आपको एक जॉब चाहिए, ठीक है। तो अब आपको क्या लिखना है, आपको जॉब का नेम नहीं लिखना है कि I am doing this job और दैट थिंग, आपको लिखना है कि मेरे मतलब मेरे मैं ऑलरेडी उस नौकरी में हूँ, बस इतना आपको लिखना है, या फिर मैं उस नौकरी को ऑलरेडी कर रहा हूँ, भले आप नहीं कर रहे होगे क्योंकि आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो इजंट it, तो आपको लिखना है कि आप उस नौकरी में ऑलरेडी हो, आपके पास वो नौकरी आपको मिल चुकी है, या फिर आप उस नौकरी पे काम कर रहे हो। तो आप कैसे लिखोगे? तो फॉर एन एग्जाम्पल अगर आपको जॉब चाहिए तो आप लिखोगे कि I I am having my dream job और I am doing my dream job, ठीक है, और I have my dream job, ठीक है। तो लिख लेते हैं। अब इसे आप कोई भी लैंग्वेज में लिख सकते हो, कोई यहाँ पर बैरियर नहीं है, इंग्लिश, हिंदी, बांग्ला, तमिल, उर्दू, जो भी मन करे, जो भी आपका मदर लैंग्वेज है आप उसमें लिख सकते हैं, अपने भाषा में आप लिख सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया उसे ट्रांसलेट कर लें और उसके अकॉर्डिंग आप लिख दें, ठीक है। तो लिख देते हैं।
देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया कि I am doing my dream job, okay. अब आपको क्या लिखना है इस चीज़ से रिलेटेड, तो इसमें आप बिजनेस भी ऐड कर सकते हो, ठीक है, कि I am doing my dream business और, uh, finally I am an entrepreneur, okay, और, uh, कुछ भी कुछ भी कुछ भी जो भी आप यू नो करना चाहते हो बिजनेस में या जॉब में, ठीक है, या फिर अगर फाइनेंसिस में भी यू नो आप फाइनेंसिस मैनिफेस्ट करना चाहते हो कोई एक पर्टिकुलर अमाउंट का, तो उसमें लिख सकते हो कि I have that much amount, ठीक है, जो भी, जो भी जितने भी डॉलर्स, जितने भी, अ, करेंसीज आपको चाहिए, जैसे भी हो फाइनेंसिस, ठीक है, तो आप उसको भी लिख सकते हैं, जो भी आपकी मर्जी, आप अपने अकॉर्डिंगली लिख सकते हैं, कोई यहाँ पर स्पेसिफिक रूल्स नहीं है। अब आपको इस चीज़ से रिलेटेड आप इसमें क्या चाहते हो, ठीक है, इस जॉब में, इस बिजनेस में, इस फाइनेंसिस में आप बेसिकली और क्या-क्या चीज़ें चाहते हो। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर कोई इंसान यहाँ पर अपना ड्रीम जॉब मैनिफेस्ट कर रहा है, उसे एक ड्रीम जॉब चाहिए जहाँ पर उसके हाथ में पावर हो, ठीक है, जहाँ पर वो इंडिपेंडेंट फील करे और जहाँ पर उसको अथॉरिटी मिले, या फिर जहाँ पर वो, अ, पीसफुली काम कर पा रहा हो, ठीक है। तो, अ, तीन चीज़ को पकड़ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले देख लेते हैं कि वो एक ऐसा ड्रीम जॉब मैनिफेस्ट करना चाहता है जहाँ पर उसको पावर चाहिए, ठीक है, मतलब उस जॉब में उसको पावर चाहिए, ठीक है, और उस जॉब में उसको पीस भी चाहिए और साथ में उस जॉब, उस जॉब में उसको बहुत ज़्यादा यू नो अर्निंग्स, मतलब अच्छी सैलरी चाहिए, ठीक है, एक पर्टिकुलर सैलरी चाहिए। तो चलिए लिख लेते हैं। तो इसमें आपको फिर से और एक इंटेंशन लिखना है। फॉर एन एग्जांपल, पहला उसका इंटेंशन ये है कि वो ड्रीम जॉब तो चाहता है, वो चाहता है कि इस जॉब में उसको पावर मिले, ठीक है। तो यहाँ पर, आ, मैं लिख दूंगी, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया आई एम अट्रैक्टिंग पावर, मतलब वो इंसान पावर को अट्रैक्ट कर रहा है इस जॉब में, ठीक है। तो आपको पूरा सेंटेंस लिखने की ज़रूरत नहीं है कि पैराग्राफ में आपने यू नो लिखना स्टार्ट कर दिया स्टोरी की तरह, आपको शॉर्ट में ही लिखना है। तो आप अपने भाषा में अगेन लिख सकते हो और आपको पावर ही नहीं, मतलब जो भी आप चाहते हो अपने इस पर्टिकुलर ड्रीम जॉब से, ड्रीम प्रोफेशन से, फाइनेंस से, या फिर ड्रीम करियर से, जो भी आप चाहते हो आपको वो, अ, तीन मेजर चीज़, मेजर मतलब सबसे इंपॉर्टेंट कौन से तीन है वो, उसे आप यू नो छांट कर निकाल लें और लिखे वन बाय वन, ठीक है। दूसरा मैंने यहाँ पर बताया कि उसको पीस भी चाहिए था अपने ड्रीम जॉब में, तो यहाँ पर फिर से ही मैं लिख दूँगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने फिर से लिख दिया, ठीक है, कि आई एम अट्रैक्टिंग पीस, मतलब उसको इस जॉब में पीस चाहिए, ठीक है। और फिर उसको चाहिए एक अच्छे अमाउंट का सैलरी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी ठीक है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया कि I am attracting huge amount of salary, जो भी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लिख सकते हो और इस, इसको आप सीधे भी लिख सकते हो, उसको उल्टा भी लिख सकते हो, जो भी आपको, अ, जैसे भी कंफर्टेबल हो उसी हिसाब से लिख सकते हो, ठीक है। घुमा घुमा कर भी लिख सकते हो तो और भी अच्छी बात है। अगर एकदम सीधा सीधा बिना हिलाए कॉपी को लिखना चाहते हो, सीधा सीधा सीधा, ठीक है, तो वो भी लिख सकते हो, ठीक है। तो बस आपका जो ये है काम यहाँ पर हो गया है, ठीक है। और ये जब हो जाएगा, ठीक है, तो आपको जो है ना चारों साइड में अपने अपना नेम लिखना है, ठीक है, पूरा नाम जो भी आपका सरनेम है उसके साथ आपका नेम, वो वाला नेम आपको यूज़ करना है जो कि यहाँ पर you know हर एक जगह यूज़ होता है, यानी कि ऑफिशियल नेम आपका, निक नेम या कोई भी अपने मन से अपने नाम रख लिया वो सब नहीं, जो ऑफिशियली हर एक जगह में आपका यूज़ होता है वही वाले ऑफिशियल नेम को आपको यहाँ पर चारों जगह पर लिखना है। कैसे लिखोगे? फॉर एन एग्जाम्पल, ये, ये जो इंसान जो ड्रीम जॉब मैनिफेस्ट कर रहे हैं उसका नाम एक्स वाई जेड है इंक्लूडिंग द सरनेम, तो यहाँ पर वो अपना नाम लिखेगा, ठीक है, ओके, पहले ऊपर और नीचे, फिर साइड्स में, ओके ओके, इस तरीके से आपने लिख लिया। और अब आपको क्या लिखना है, अब आपको आपका जो बर्थडे है, ठीक है, लाइफ पाथ नंबर लिखना है यहाँ पर। लाइफ पाथ नंबर कैसे निकालोगे, आपका जो बर्थडे है, ठीक है, यानी कि अगर आपका बर्थडे है 21, ठीक है, बर्थ डेट जो डेट है, जो तारीख है वो फॉर एन एग्जांपल 21 है, तो टू प्लस वन थ्री होता है, ठीक है, तो आपको 3 यहाँ, यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो जो भी आपका बर्थ, बर्थ डेट हो, ठीक है, अगर सिर्फ 1 हो तो 1 लिखना है, अगर, अ, 12 है तो टू प्लस वन थ्री, मतलब ऐड कर देना है आपको नंबर्स को, ठीक है, सम निकाल लेना है। तो फॉर एग्जांपल अगर इसका बर्थ डेट जो है इस इंसान का 21 है तो two one, two one, uh, two plus one three होता है, तो यहाँ पर भी मैं 3 लिख दूंगी, ठीक है, ऊपर फिर नीचे एंड देन साइड्स में, ठीक है, हो गया, ठीक है, बस, और आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, ओके। उसके बाद आपको इसको बंद कर लेना है, ठीक है, नोटबुक को बंद कर लेना है और साइड में जहाँ पर भी रखते हो रख देना है और ग्रेटिट्यूड शो कर देना है, ठीक है, कि you know you are thankful to your God, you are thankful to your universe, ठीक है। और अगर म-, मेरे तरफ से अगर आपको यू नो ये मेथड के बारे में पता चला तो आप मुझे भी ग्रेटिट्यूड ज़रूर शो कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक वे है, अ, प्यार देने का, ठीक है। तो डेफिनेटली जिनको भी, जिनको भी आपको लगता है कि आपको ग्रेटिट्यूड शो करना चाहिए, गॉड, यूनिवर्स, पेरेंट्स जो भी है, उनको ग्रेटिट्यूड शो करें, ठीक है, और बस आपका काम हो गया। यही चीज़ आपको रिपीट करना है, ठीक है, और एक पर्टिकुलर चीज़ को ही फोकस करें। ऐसा नहीं कि आज आप जॉब मैनिफेस्ट कर रहे हो, परसों आपने बिजनेस मैनिफेस्ट कर लिया और वो लिख लिया, नहीं, पहले श्योर कर लो खुद को कि आपको क्या करना है, क्या मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो, कैसे चाह रहे हो, ठीक है, और क्या क्या अट्रैक्ट करना चाह रहे हो उस स्पेसिफिक, अ, फील्ड में, ओके, और उस हिसाब से आप कर सकते हो। तो यहाँ पे नेम्स हैं, यहाँ पर जो है लाइफ पाथ नंबर कह सकते हो, ठीक है, अ, जो बर्थ डेट का सम से यहाँ पर आएगा, ठीक है।
और बस इसी तरीके से आपको यहाँ पर कर लेना है और आपका काम ख़त्म। Okay guys, so guys I hope आपको हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको और भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगर मुझे टाइम मिले तो मैं ज़रूर आपको रिप्लाई कर दूंगी, डाउट्स क्लियर कर दूंगी जितना हो सके। ओके, और लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को। ओके, और कमेंट भी ज़रूर कीजिए। और सो मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।